हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ss electrician पर। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं SMD bridge rectifier के ऊपर कि SMD bridge rectifier क्या होता है और SMD किस लिए उसको कहा जाता है, और साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि SMD bridge rectifier का इंटरनल स्ट्रक्चर किस प्रकार से होता है और ब्रिज rectifier को हमको चेक करना होगा तो उसको किस प्रकार से चेक करेंगे। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में ब्रिज rectifier से संबंधित सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, यहाँ तक कि चेक करने से लेकर और उसके इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में भी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए जो हमारे SMD bridge rectifier होते हैं वो हर जगह आपको देखने को मिल जाएंगे, यहाँ तक कि एलईडी के DOB circuit में भी वो हमारा ब्रिज rectifier देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा DOB में लगा हुआ है SMD bridge rectifier। अब SMD का सबसे पहले नाम जान लेते हैं कि SMD का नाम क्या होता है। SMD मतलब होता है सरफेस माउंट डिवाइस, यानी कि उसका जो शॉर्ट नेम होता है वो होता है SMD। SMD, S का मतलब होता है सरफेस, सरफेस मतलब सतह होता है, M का मतलब होता है माउंट, M O U N T, और D का मतलब होता है डिवाइस, डिवाइस मतलब उपकरण। यहाँ पर आप देख सकते हैं SMD का पूरा नाम हमने लिख दिया सरफेस माउंट डिवाइस। अब यहाँ पर सरफेस माउंट डिवाइस इसको क्यों कहा गया है हम आपको बता देते हैं। तो सरफेस माउंट डिवाइस इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा ये डिवाइस होता है ना, अब पीसीबी होती है उसकी सतह से एकदम चिपका हुआ होता है, इसीलिए इसको बोला जाता है सरफेस माउंट डिवाइस। अब ये जो डिवाइस लगा हुआ है इसको हम सरफेस माउंट डिवाइस नहीं कह सकते क्योंकि ये सर सतह से बिल्कुल चिपका हुआ नहीं है। जो सतह से बिल्कुल चिपका हुआ होता है उसको बोलते हैं सरफेस माउंट डिवाइस, यानी कि SMD डिवाइस। तो इस प्रकार से आपको समझ में आ गया होगा कि SMD का मतलब क्या होता है और SMD इसको क्यों कहा जाता है। अब बात आती है कि ब्रिज rectifier होता क्या है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ब्रिज rectifier के बारे में। तो ब्रिज rectifier जो होता है हमारी एसी सप्लाई को डीसी सप्लाई में कन्वर्ट करता है, वो भी प्योर डीसी में कन्वर्ट नहीं करता है, उसके लिए कुछ फिल्टर वगैरह यानी कि कैपेसिटर वगैरह लगाने पड़ते हैं। तो ब्रिज rectifier के बारे में आपको समझ में आ गया होगा कि वह एसी सप्लाई को डीसी सप्लाई में कन्वर्ट करता है। जैसे ये जो हमारी एलईडी की सर्किट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी एलईडी की सर्किट है, और उसके बाद ये जो हमारी एमसीपीसीबी उसमें लगती है, इस एमसीपीसीबी को डीसी वोल्टेज चाहिए होता है। तो डीसी वोल्टेज के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, या तो बैटरी लगानी पड़ेगी या तो हम कोई ऐसी डिवाइस बनाए जो डीसी वोल्टेज आउटपुट करे। तो यहाँ पर जो हम सर्किट बनाते हैं इस सर्किट में से डीसी वोल्टेज आउट करवाते हैं। अब डीसी वोल्टेज आउट कैसे करवाया जाता है, उसके लिए सबसे पहले आपको स्टार्टिंग में ही यहाँ पे लगाना होता है SMD ब्रिज रेक्टिफायर या फिर हम उस प्रकार का भी ब्रिज रेक्टिफायर बना सकते हैं जिस तरह से डायोड हमको आपको दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर देखिए फिलहाल में ये SMD की बात यहाँ पे हो रही है, तो यहाँ पर SMD bridge rectifier लगा हुआ है, एकदम बिल्कुल लाइन में ही लगा रहेगा, यानी कि न्यूट्रल और लाइन इसमें जाएगी तो यहाँ से प्लस और माइनस के थ्रू डीसी वोल्टेज मिलेगा। जब हमको डीसी वोल्टेज मिल जाता है तो उसके बाद एक कैपेसिटर लगा के उसको हम फिल्टर कर लेते हैं, यानी कि हम उसको शुद्ध कर लेते हैं। अगर उसमें कोई भी एसी का कंपोनेंट रह जाता है तो वो प्योर तरीके से डीसी कर देता है, यानी कि जो हमारा कैपेसिटर होता है इसके बाद जो कैपेसिटर लगाया जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं जगह खाली है, तो जो हमारा कैपेसिटर लगाया जाता है वो क्या करता है, जो हमारी डीसी प्योर डीसी नहीं होती उसको प्योर डीसी में कन्वर्ट कर देता है। तो आई होप आपको ये बातें समझ में आई होंगी कि जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर होता है वो करता क्या है, एसी सप्लाई को डीसी सप्लाई में बदल देता है, लेकिन प्योर डीसी में नहीं बदलता है। प्योर डीसी में बदलने के लिए इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर लगाए जाते हैं जो प्योर डीसी में बदल के आगे की सर्किटों में देता है। तो आई होप आपको SMD bridge rectifier के बारे में समझ में आ गया होगा। अब ब्रिज रेक्टिफायर चाहे SMD हो चाहे उस तरह से हो, यानी कि किसी भी तरह से चार डायोड मिला के हम बनाए हो या फिर SMD के रूप में हो, तो दोनों ही ब्रिज रेक्टिफायरों का काम एक ही होता है और चेक करने का तरीका भी लगभग लगभग एक ही होता है। लेकिन कुछ लोग कंफ्यूज ये हो जाते हैं कि हम SMD bridge rectifier को किस प्रकार से चेक करेंगे, उस तरह से तो डायोड दिखाई देते हैं तो उसको चलो चेक कर लिए। तो यहाँ पर हम आपको क्लियर तरीके से बताएंगे कि SMD bridge rectifier को चेक कैसे किया जाता है। SMD bridge rectifier को चेक करने से पहले हम इसके इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में पहले जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर होता है ना, ब्रिज रेक्टिफायर का इंटरनल स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार का होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस साइड से एसी सप्लाई इन होती है। जब एसी सप्लाई इस साइड से इन होगी तो यहाँ पर हमको प्लस और माइनस मिलेगा, यानी कि डीसी सप्लाई हमको मिल जाएगी। तो ये होता है हमारे SMD bridge rectifier का इंटरनल स्ट्रक्चर। अब हम यहाँ पे डायोड के बारे में बता देते हैं, इसके अंदर भी चार डायोड लगे होते हैं, लेकिन वो छोटे-छोटे कड़ों के रूप में होते हैं, छोटे-छोटे कंपोनेंट के रूप में होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे चारों डायोड कुछ इस प्रकार से जुड़े हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम पिनों के नंबर को जान लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक नंबर का पिन, दो नंबर का पिन, तीन नंबर का पिन और चार नंबर का पिन। आपको भी इसी प्रकार से मान लेना होगा कि जब हम ब्रिज रेक्टिफायर को चेक करेंगे SMD वाले को, तो वहां पर एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर इस तरह से हम उसको लिख लेंगे या फिर अपने दिमाग में बैठा लेंगे कि यहाँ पर एक नंबर होता है, यहाँ पे दो नंबर होता है, यहाँ पे तीन नंबर होता है और यहाँ पर चार नंबर होता है। अब बात आती है ब्रिज रेक्टिफायर को हम किस प्रकार से रखें कि वो इस प्रकार से इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में हम समझ पाएँ। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर होता है ना, इस प्रकार का हम ब्रिज रेक्टिफायर आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर देखिए जो ये वाला हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है ना, यहाँ पर आप देखिए ध्यान से देखिएगा आपको बिल्कुल समझ में आएगा।
देखिए यहाँ पर जो ब्रिज रेक्टिफायर है, इस ब्रिज रेक्टिफायर में इस साइड में आपको दो टर्मिनल दिखाई दे रहे होंगे। ये जो दोनों टर्मिनल है एसी सप्लाई के हैं, क्योंकि जिधर एसी सप्लाई के टर्मिनल होते हैं उधर प्लस माइनस नहीं लिखा जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस साइड में प्लस माइनस आपको दिखाई दे रहा होगा। ये जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर की दो पिन इस साइड में दिखाई दे रही हैं, ये आउटपुट की पिन है, यानी कि डीसी प्रोवाइड करवाएंगी। और यहाँ पर जो हमारे दो पिन इस साइड में है, इसमें इनपुट सप्लाई दी जाएगी, यानी कि 230 वोल्ट की एसी सप्लाई दी जाती है। यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर एसी सप्लाई मिलने पर डीसी में कन्वर्ट करके इस साइड में प्रोवाइड करवा देता है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया कि ब्रिज रेक्टिफायर की पिनें किस साइड में कौन सी होती हैं। तो आपको इस प्रकार से रखना है। यहाँ पर आप साइड में देखेंगे तो एक कट मार्क बना होगा अर्ध गोलाकार के रूप में। तो यहाँ पर हमने स्ट्रक्चर में उसको बनाया हुआ है। तो आप जब भी ब्रिज रेक्टिफायर को चेक करने जाएंगे तो इस चीज़ का जरूर ध्यान देंगे। ये जो हमारा कट मार्क बना होता है, कट मार्क के दाहिने साइड में प्लस होता है और कट मार्क के बाएं साइड में निगेटिव होता है, यानी कि माइनस होता है। जो कट मार्क के दाहिने साइड वाला पिन होता है वो एक नंबर का पिन होता है और जो कट मार्क के बाएं साइड का पिन होता है वो चार नंबर का पिन होता है। यहाँ पर जो पेपर पे हमने लिखा है उसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और जो हमारा डायोड की टेस्टिंग होती है उस टेस्टिंग को प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो हमारी डायोड की टेस्टिंग होती है उसको कुछ लोग बताते हैं कि हाँ इस तरह से चेक कर लिए, चलो हो गया, ये सही है या ख़राब है। लेकिन हम SMD bridge rectifier के बारे में बताएं तो उसकी कुल मिला के पाँच स्टेप में चेकिंग होती है। अगर हम पाँच स्टेप में चेकिंग कर लिए, उसके बाद सारी चीज़ें क्लियर हो गई तो समझिए कि हमारा ब्रिज रेक्टिफायर ओके है, अन्यथा ब्रिज रेक्टिफायर खराब है। यहाँ पर जो पांच स्टेप लिखे गए हैं, इन पांचों स्टेप में से अगर कोई भी इधर उधर मिलता है तो आपको ब्रिज रेक्टिफायर खराब मान लेना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर का इंटरनल स्ट्रक्चर है ये दिखाया गया है। एक दो नंबर से एक नंबर पे पिन जुड़ी है और यहाँ पर दो नंबर से चार नंबर पे भी एक डायोड जुड़ा हुआ है, तीन नंबर से एक नंबर पे भी एक डायोड जुड़ा हुआ है और चार नंबर से तीन नंबर पे भी एक डायोड जुड़ा हुआ है। सबसे पहले हम डायोड के बारे में आपको बता दें कि डायोड का कौन सा सिरा प्लस होता है, कौन सा सिरा माइनस होता है। तो अगर मान लीजिए कि आपका डायोड कुछ इस प्रकार से है, ऐसे है, तो ये तो हमारा डायोड का सिंबल हो गया। अगर हम डायोड को रियल में बनाएं तो डायोड कुछ इस प्रकार से होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं डायोड कुछ इस प्रकार से होता है। एक साइड में सिल्वर पट्टी होती है, इस प्रकार से सिल्वर पट्टी होती है और ये पूरा का पूरा ब्लैक ब्लैक होता है। तो यहाँ पर जो हमारा डायोड का पूरा पूरा ब्लैक ब्लैक होता है तो वो हमारा एनोड साइड होता है। एनोड मतलब पॉजिटिव, और जिस साइड में हमारी सिल्वर की पट्टी होती है उस साइड को हम बोलते हैं निगेटिव, यानी कि कैथोड साइड बोलते हैं। यहाँ पर जो हमारा डायोड का स्ट्रक्चर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला साइड प्लस होगा और ये वाला साइड माइनस होगा। उसी प्रकार से आप इसके इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में भी समझ सकते हैं। अब हमको इस ब्रिज रेक्टिफायर को चेक कैसे करना है हम आपको यहाँ पर समझाते जाते हैं। यहाँ पर देखिए स्टेप वन में आपको चेक करना है एसी साइड में किसी भी तरफ से कोई वैल्यू नहीं आएगी। सबसे पहले ब्रिज रेक्टिफायर को आप इस पोजीशन में रखेंगे। इस पोजीशन में रखने का मतलब क्या है हम आपको बता दें।
यहाँ पर देखिए जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है वो आपको इस प्रकार से रखना है कि उसका जो प्लस और माइनस वाला पॉइंट हो एकदम आपके बिल्कुल उस साइड में हो, मतलब अपोजिट साइड में। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रिज रेक्टिफायर को कुछ इसी प्रकार से रखना है, यानी कि जो हमारा अर्ध गोलाकार बना हुआ है ना वो इसी साइड में होना चाहिए। तो I hope आपको रखने का तरीका समझ में आया होगा कि किस प्रकार से ब्रिज रेक्टिफायर को रखना है और उसके बाद चेक करना है। चेक कैसे करना है, सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं हेडिंग में लिखा हुआ Multimeter से ब्रिज रेक्टिफायर की टेस्टिंग, यानी कि Multimeter से ही आपको चेक करना है। तो Multimeter को रखना कहाँ पे है, Multimeter को रखना है कंटिन्यूटी रेंज पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसका होता है कंटिन्यूटी रेंज, इसी पे रख के हमारा ब्रिज रेक्टिफायर चेक किया जाएगा। तो सबसे पहले हम इन दोनों प्रोबों को आपस में जोड़ लेते हैं और जोड़ने के बाद यहाँ पर जीरो जीरो रीडिंग और बीप की आवाज़ आती है तो हमारा Multimeter बिल्कुल एक्यूरेट है, बिल्कुल सही है। तो चलिए अब हम चेक करना आपको बताते हैं कि ब्रिज रेक्टिफायर को चेक कैसे किया जाता है। यहाँ पर देखिए Multimeter को हम इस साइड में रखते हैं और यहाँ पर जो हमने पांच स्टेप में इसकी चेकिंग लिखा हुआ है हम इसी के अनुसार चलेंगे और आपको भी इसी के अनुसार चलना है। अगर ये पांचों स्टेप में सब कुछ सही निकलता है तो ब्रिज रेक्टिफायर सही माना जाएगा, अन्यथा ब्रिज रेक्टिफायर हमारा खराब माना जाएगा। चलिए हम ब्रिज रेक्टिफायर की टेस्टिंग कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम आपको बता दें ब्रिज रेक्टिफायर सभी सर्किटों में लगभग आपको मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है इस एलईडी Driver में, और यहाँ पर देखिए एक छोटा सा एलईडी Driver है उसमें भी ब्रिज रेक्टिफायर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है। और हम यहाँ पर देखिए DOB सर्किट में भी आपको दिखाया था तो यहाँ पर भी SMD bridge rectifier है, यानी कि SMD bridge rectifier आपको लगभग लगभग हर एक सर्किट में मिल जाएगा जो भी एसी से डीसी में कन्वर्ट करती है। तो चलिए अब हम आपको चेक करना बताते हैं कि चेक कैसे करना है। सबसे पहले स्टेप वन को लागू करते हैं। यहाँ पर देखिए स्टेप वन है, एसी साइड में किसी भी तरफ से कोई वैल्यू नहीं आएगी। अब इस बात को समझते हैं, एसी साइड में किसी भी तरफ से कोई वैल्यू नहीं आएगी, किसी भी तरफ का मतलब क्या है इस बात को समझिए। देखिए जो हमारा प्रोब है ना, ये एक पॉजिटिव प्रोब है और ये जो ब्लैक वाली प्रोब है ये नेगेटिव प्रोब है। अब इसको रखना है इसके दोनों पिनों पे, यानी कि एसी साइड में आपको रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एसी साइड में रखना है। जिस प्रकार से ये स्ट्रक्चर बनाया गया है उसी प्रकार से हम इसको रखे हुए हैं और उसी प्रकार से हम चेक करेंगे। यहाँ पर स्टेप वन अभी चेक कर रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ एसी साइड में किसी भी तरफ से कोई वैल्यू नहीं आएगी। तो यहाँ पर देखिए हम एसी साइड में इसको लगाते हैं, किसी भी तरफ से कोई वैल्यू नहीं आनी चाहिए। देखिए दोनों पिनों पर हम लगाते हैं तो यहाँ पर देखिए इस साइड से तो कोई वैल्यू नहीं आई। अब हम दूसरी तरफ से कर लेते हैं, यानी कि जो हमारा निगेटिव वाला प्रोब है अब इसको हम इधर लेके आते हैं और पॉजिटिव वाला प्रोब हम दूसरी साइड में लेके आते हैं। अब देखते हैं कोई वैल्यू आती है कि नहीं। देखिए अभी भी कोई वैल्यू नहीं आई, इसका मतलब कि हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर ये पहले स्टेप में पास हो गया, यानी कि पहला स्टेप क्लियर है कि ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ तक सही है।
अब हम दूसरी बात करते हैं, यहाँ पर देखिए स्टेप टू है। स्टेप टू में क्या लिखा हुआ है, डीसी साइड में एक तरफ से वैल्यू आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी। तो यहाँ पर देखिए डीसी साइड, डीसी साइड मतलब जिस साइड में प्लस और माइनस है उस साइड में हमको चेक करना है। उस साइड में उसी प्रकार से चेक करना है जैसे हमने इस साइड में चेक किया। तो यहाँ पर देखिए एक बार इस प्रकार से इसको लगाना है। तो यहाँ पर देखिए एक साइड से वैल्यू आएगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक तरफ से वैल्यू आ रही है, यानी कि हमने दोनों पिनों पे लगाया हुआ है तो एक तरफ से तो वैल्यू आ रही है, दूसरी तरफ से वैल्यू नहीं आनी चाहिए। तो हम प्रोब को चेंज कर देते हैं इस प्रकार से और फिर से चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरी तरफ से वैल्यू अगर आ गई तो इसको खराब माना जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरी तरफ से वैल्यू हमारी नहीं आ रही है, इसका मतलब ये ब्रिज रेक्टिफायर हमारा यहाँ तक सही है, यानी कि स्टेप टू हमने कंप्लीट कर लिया। स्टेप टू में भी ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर पास निकला, यानी कि स्टेप टू भी हमारा ओके है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर देखिए स्टेप थ्री में हम लिखे हुए हैं वन प्लस टू एक तरफ से वैल्यू आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी। अब यहाँ पर घबराइएगा मत, वन प्लस टू का मतलब हम आपको समझा देंगे। यहाँ पर देखिए जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है ना, ब्रिज रेक्टिफायर में जो पिनें होती हैं उन पिनों का नंबर इस प्रकार से आपको लिख लेना है। नंबर लिखने का मतलब क्या है कि थोड़ी सी टेस्टिंग आसान हो जाएगी। यहाँ पर देखिए जो हमारा डीसी साइड में पॉजिटिव वाला होता है सिरा, वो हमारा एक नंबर होता है और उस, उसके जस्ट अपोजिट साइड में एसी वाला सिरा दो नंबर होता है, उसके बाद उसके बगल वाला तीन नंबर होता है और यहाँ पर चार नंबर होता है। हम आपको एक स्ट्रक्चर के माध्यम से समझाएं तो आपको चलना कैसे है, देखिए कुछ इस प्रकार से चलना है, ये इस प्रकार से आपको चलना है। यहाँ पे लिखना है एक, यहाँ पे लिखना है आपको दो, यहाँ पे लिखना है तीन और यहाँ पे लिख देना है चार। इस प्रकार से आपको लिख देना है और लिखने के बाद इस प्रकार से आपको स्क्रीनशॉट लेना है और स्क्रीनशॉट लेने के बाद इसी प्रकार से आपको टेस्टिंग कर लेना है। यहाँ पर देखिए स्टेप थ्री, स्टेप थ्री में क्या है, वन प्लस टू एक तरफ से वैल्यू आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी। वन प्लस टू का मतलब ये जो दोनों प्रोब है ना उसको एक और दो पे ही रखना है और किसी पे नहीं रखना है। तो चलिए हम एक और दो पे रख लेते हैं, एक बार प्लस वाला हम सिरा इधर रख लेते हैं। देखिए एक पे रखते हैं हम इसको और दो वाली पिन पे रखते हैं। दो वाली पिन हमारी कौन सी है, नीचे वाली पिन है, यानी कि ये वाली पिन है, तो हम इस पे रख लेते हैं। देखिए यहाँ पे रख लिए, तो इसमें बताया क्या गया है, एक तरफ से वैल्यू आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी। तो यहाँ पर देखिए अभी वैल्यू नहीं आ रही है। अब हम इसको इस तरह से लगाएंगे, यानी कि अब माइनस वाली प्रोब इस साइड में लगाएंगे। अब देखते हैं वैल्यू आती है कि नहीं। देखिए देखिए इस प्रकार से हमको लगाना है, देख सकते हैं आप इस प्रकार से वैल्यू आ रही है। इसका मतलब हमारा तीसरा भी स्टेप क्लियर है, तीसरा भी स्टेप सही है, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम इस ब्रिज रेक्टिफायर में अभी तक नहीं आई है। अब हम चौथे स्टेप के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए चौथा स्टेप हमारा क्या है, वन प्लस थ्री एक तरफ से वैल्यू आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी। वन प्लस थ्री का मतलब क्या है, यहाँ पर एक प्रोब लगाना है आपको एक नंबर पे और एक प्रोब लगाना है आपको तीन नंबर पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि क्रॉस में लगेगा, एक प्रोब यहाँ पे लगाना है और एक प्रोब यहाँ पे लगाना है। तो यहाँ पे क्या लिखा गया है, एक तरफ से वैल्यू आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी। तो चलिए हम इसको भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरफ से तो वैल्यू नहीं आ रही है, दूसरी साइड से वैल्यू आएगी। तो यहाँ पर देखिए एक साइड से वैल्यू नहीं आई। अब हम प्रोब को चेंज कर लेते हैं और चेंज करके चेक करते हैं। देखिए इस साइड से वैल्यू आ गई। इस साइड से वैल्यू आ जाने का मतलब ये हमारा चौथा स्टेप भी क्लियर है, चौथा स्टेप भी सही है। अभी तक इस ब्रिज रेक्टिफायर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। तो चलिए हम स्टेप पाँच की तरफ बढ़ते हैं। स्टेप पाँच में क्या है, टू प्लस फोर यानी कि दो और चार पे लगाना है। इसमें भी एक तरफ से वैल्यू आएगी, एक तरफ से नहीं आएगी। दो और चार पे लगाना है यानी कि अब इस क्रॉस में लगाना है इस तरह से। तो एक प्रोब यहाँ पे लगा लेना है, एक प्रोब यहाँ पे लगा देना है। तो एक साइड से वैल्यू आएगी, एक साइड से नहीं आएगी। अब देखते हैं किस साइड से आती है। देखिए देखिए इस तरह से वैल्यू तो नहीं आई। अब हमको पॉजिटिव वाले प्रोब इस साइड में लगाना है, नेगेटिव वाले प्रोब इस साइड में लगाना है। इस तरह से वैल्यू आ जानी चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वैल्यू आ गई। तो इस प्रकार से हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है वो कंप्लीट टेस्ट हो गया, यानी कि स्टेप वन से लेकर स्टेप पाँच तक हमको टेस्ट करना था। हमने पांचों स्टेप को चेक कर लिया और पांचों स्टेप में ये ब्रिज रेक्टिफायर पास निकला, यानी कि इसका मतलब हमारा ब्रिज रेक्टिफायर पूरी तरह से सही है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें हम एसी सप्लाई देते हैं तो याद इधर डीसी सप्लाई आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी। तो आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि SMD bridge rectifier को हम किस प्रकार से चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो हमने पेज पे बनाया हुआ है, डायग्राम लिखा हुआ है और यहाँ पर चेक करने का तरीका लिखा हुआ है, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं अब अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।